Hello friends, welcome to my YouTube channel VS Knowledge. Friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BECIL की तरफ से नई वैकेंसी का ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो चुका है। इस ऑनलाइन फॉर्म को आप कैसे फिल करेंगे, इसी विषय में कंप्लीट डिटेल अपने इस वीडियो में देने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सरकारी नौकरी की जानकारी सबसे पहले मैं अपने यूट्यूब चैनल पर लाता रहता हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं BECIL का यहाँ ऑफिशियल साइट है, जहाँ पे BECIL की तरफ से नई वैकेंसी का ऑनलाइन फॉर्म फिल करना सिखाऊंगा और कंप्लीट डिटेल अपने इस वीडियो में दूंगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं BECIL की तरफ से जो वैकेंसी निकल के आई है, यह वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट नंबर 56 रखा गया है। यहाँ पे बहुत सारी पोस्ट के लिए BECIL की तरफ से वैकेंसी आई है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्वेस्टिगेटर के लिए 300 पोस्ट निकल के आई है और यहाँ पे बैचलर डिग्री मांगा गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे सुपरवाइजर के लिए 50 पोस्ट निकल के आई है और यहाँ पे ग्रेजुएशन डिग्री मांगा गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे एमटीएस पोस्ट के लिए भी वैकेंसी निकल के आई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस के लिए भी यहाँ पे पोस्ट निकल के आई है, जिसके लिए 10वीं पास मांगा गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप डिटेल वाइज जाके इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब मैं इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल करना सिखाऊंगा, कैसे आप इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल करेंगे। इस साइट का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट क्लिक करके इस साइट पे आ जाएंगे। इस साइट पे आने के बाद फ्रेंड्स, पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको पोस्ट सेलेक्ट करना है। जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पे पोस्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना फुल नेम फिल करना है। जो भी आपका फुल नेम होगा यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। फिर यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे ईमेल आईडी आपको फिल करना है। ईमेल आईडी फिल करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको फिल करना है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। जो भी जेंडर होगा यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर फ्रेंड्स, यहाँ पे मैरिज स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है। मैरिज स्टेटस सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे फादर्स नेम आपको फिल करना है। फिर यहाँ पे मदर्स नेम आपको फिल करना है। मदर्स नेम फिल करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका कैटेगरी होगा यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर फ्रेंड्स, अगर आप डिसेबिलिटी पर्सन हैं तो यहाँ पे यस करिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। फिर फ्रेंड्स, अगर आप एक्स मैन सर्विसमैन हैं तो यहाँ पे यस करिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। फिर फ्रेंड्स, यहाँ पे नेशनलिटी में आपको इंडियन सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे इंडियन सेलेक्ट कर लीजिएगा। नेशनलिटी सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर फिल करना है। जो भी आपका आधार कार्ड नंबर होगा यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। इसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना करेंट एड्रेस फिल करना है। जो भी आपका करेंट एड्रेस होगा यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। यहाँ पे पहले आपको एड्रेस फिल करना है, फिर यहाँ पे सिटी, फिर यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, फिर यहाँ पे पिन कोड फिल करना है। फिर फ्रेंड्स, अगर आपका परमानेंट एड्रेस भी सेम होगा तो इस बॉक्स में टिक कर लीजिएगा।
अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम नहीं है तो यहाँ पे आपको परमानेंट एड्रेस भी फिल कर लेना है। फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना एग्जाम सिटी सेलेक्ट करना है। फ्रेंड्स यहाँ पे तीन एग्जाम सिटी आपको सेलेक्ट करना है, तीनों सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे फ़ोटो आपको अपलोड करना है। फ्रेंड्स जो फ़ोटो अपलोड करेंगे वो सौ के बी के अंदर होना चाहिए और जो सिग्नेचर अपलोड करेंगे वो भी आपका सौ के बी के अंदर होना चाहिए। अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे कैप्चा कोड को फिल करके इस बॉक्स में टिक कर लेना है। टिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म वाले पे आपको क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म सबमिट कर लेना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे आपको अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन और वर्क एक्सपीरियंस डिटेल फिल करना है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर शो करेगा और यहाँ पे जिस भी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया था वो पोस्ट यहाँ पे आपका शो करेगा। फ्रेंड्स यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन फिल करने के लिए यहाँ पे आपको अपना ग्रेजुएशन का बोर्ड सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे रोल नंबर आपको फिल करना है और यहाँ पे परसेंटेज फिल करना है। फिर फ्रेंड्स अगर आपके पास रीजनल लैंग्वेज का नॉलेज है तो यहाँ पे यस कर लीजिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे आपके एप्लीकेशन फॉर्म का प्रीव्यू आ जाएगा। फ्रेंड्स सारा डिटेल आप दोबारा चेक कर लीजिएगा। अगर आपका कोई भी मिस्टेक होगा तो यहाँ पे मॉडिफाई पे क्लिक करके आप अपना मिस्टेक सही कर सकते हैं। अगर आपका कोई मिस्टेक नहीं होगा तो अब यहाँ पे आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अब कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे पे ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। पे ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अब कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे आपको पेमेंट करने के लिए बिलिंग इन्फॉर्मेशन देना होगा। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना फुल नेम फिल करना है, फिर यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिल करना है, यहाँ पे आपको अपना पिन कोड फिल करना है, यहाँ पे आपको अपना सिटी नेम फिल करना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे कंट्री आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको फिल करना है और यहाँ पे ईमेल आईडी आपको फिल कर लेना है। ईमेल आईडी फिल करने के बाद फ्रेंड्स अगर आपका बिलिंग एड्रेस और यहाँ पे स्लीपिंग एड्रेस अलग अलग है तो इस बॉक्स पे टिक कर लेंगे। फिर यहाँ पे आपको स्लीपिंग एड्रेस फिल कर लेना है। अगर आपका स्लीपिंग एड्रेस सेम है तो इस बॉक्स को अनचेक कर लेंगे। अनचेक करने के बाद फिर फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे credit card, debit card, net banking का ऑप्शन मिल जाता है। फ्रेंड्स अगर आप डेबिट कार्ड के द्वारा करना चाहते हैं तो यहाँ पे डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे कार्ड नंबर आपको फिल करना है। कार्ड नंबर फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे एक्सपायरी डेट आपको सेलेक्ट कर लेना है। एक्सपायरी डेट सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सी वी वी नंबर आपको फिल करना है। सी वी वी नंबर फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको अपना पेमेंट कर लेना है। पेमेंट करने के बाद फ्रेंड्स लास्ट में आपको लॉगिन करके इसका प्रिंट आउट निकाल लेना है। प्रिंट आउट निकालने के बाद फ्रेंड्स एप्लीकेशन नंबर अपने पास रखना है, उसी एप्लीकेशन नंबर से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे। फ्रेंड्स मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा और ऐसे ही मोर अपडेट्स के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा। जय हिंद फ्रेंड्स।